नमस्कार, मैं बात कर रहा हूं सूर्य ग्रह से बनने वाले योगों के बारे में। ऐसा ही एक महत्वपूर्ण योग है budhaditya yog। budhaditya yog का अर्थ है जन्मपत्री में आदित्य यानी सूर्य व बुध का एक साथ एक ही भाव में स्थित होना। यह बहुत ही सरल और स्वाभाविक योग है तथा अधिकांश जन्मपत्रियों में पाया जाता है। कुछ मामलों में यह बहुत ही प्रभावशाली परिणाम देता है, जबकि कुछ मामलों में यह बिल्कुल सामान्य परिणाम देता है। ऐसा क्यों होता है, इसके कारणों को जान लेना आवश्यक होता है। पहले जानते हैं कि इसका प्रभाव क्या बताया गया है। इस योग वाला जातक सम्मानित, बुद्धिमान, अपने कार्य में कुशल, अपने क्षेत्र में प्रसिद्ध, सुख के अनेक साधनों से संपन्न तथा आरामदायक जीवन जीने वाला होता है। अब यह जान लेते हैं कि यह योग कब प्रभावी होता है और कब नहीं होता। यदि यह योग जन्म कुंडली के केंद्र या त्रिकोण भाव में हो तो अधिक प्रभावी होता है और अन्य स्थानों में हो तो बहुत कम प्रभावी होता है। सूर्य व बुध अधिकांश कुंडलियों में एक ही भाव में दिखाई देते हैं, परंतु इनका साथ साथ होने का प्रभाव किसी किसी कुंडली में ही दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है, इसे जानते हैं। जन्म कुंडली में सूर्य व बुध ग्रह की अधिकतम दूरी उनतीस डिग्री की हो सकती है, यानी कुंडली में बुध सूर्य से अधिकतम एक राशि आगे या एक राशि पीछे अथवा सूर्य के साथ ही रह सकता है। इससे अधिक दूरी बुध की नहीं होती। अब यदि दोनों ग्रहों में से एक ग्रह भी निर्बल है तो इस योग का प्रभाव नहीं होता। बुध ग्रह यदि सूर्य से चौदह डिग्री से कम दूर होगा तो इसे अस्त माना जाता है। अस्त का अर्थ है सूर्य के साथ स्थित होने पर ग्रह के बल में कमी आ जाना। सूर्य गर्म ग्रह है, अग्नि का गोला है। कोई भी ग्रह इसके बिल्कुल साथ होगा तो वह भस्म तो होगा ही। भस्म होने पर ग्रह अपना प्रभाव देने में सक्षम नहीं हो पाता। बुध के मामले में इसे इस तरह समझना होगा कि यदि बुध ग्रह सूर्य के बिल्कुल साथ होने के कारण पूर्णास्त यानी डीप कंबस्ट होगा तो ही इसका प्रभाव जातक को नहीं मिल पाएगा।
आप प्रैक्टिकल में जब कोई कुंडली देखते हैं तो पाते हैं कि यदि कोई ग्रह सूर्य के बिल्कुल साथ है, यानी उसके अंशों और सूर्य के अंशों में जीरो, एक या दो अंशों का ही अंतर है, तो वह अपना प्रभाव देने में असमर्थ हो जाता है, क्योंकि वह सूर्य से पीड़ित हो जाता है। इसी तरह यदि कोई ग्रह जीरो, एक, दो या उनतीस अथवा तीस अंशों पर होता है तो भी बालपन या वृद्धावस्था के कारण अपना प्रभाव देने में असमर्थ होता है। ऐसे में बुधादित्य या किसी भी अन्य योग का फल नहीं मिल पाता। सूर्य भी यदि जीरो, एक या उनतीस, तीस अंशों पर हो तो वह भी अपना फल देने में असमर्थ ही होता है। उनतीस या तीस अंश पर होने से यह अगली राशि में जाने की तैयारी में होता है, जबकि जीरो या एक अंश पर होने से ग्रह स्वयं को स्थिर नहीं मान पाता। ऐसे में स्पष्ट है कि ग्रह सूर्य से उचित दूरी पर होगा तभी अपना पूरा परिणाम दे पाएगा। इसलिए ऐसी विपरीत परिस्थितियों में budhaditya yog का कोई प्रैक्टिकल लाभ नहीं मिल पाता। इसलिए जब भी आप किसी योग के प्रभाव को ठीक से जांचना चाहते हैं तो उस ग्रह के अंश देखना अति आवश्यक होता है। पूर्णस्थ या शून्य अथवा अंतिम अवस्था में होने पर ग्रह विपरीत प्रभाव अधिक देगा, शुभ प्रभावों में कमी ही देगा। अभी चर्चा के लिए एक महत्वपूर्ण बात और शेष है। अगर योग बनाने वाले ग्रह अपनी राशि, अपनी उच्च राशि या मित्र राशि में स्थित होंगे तो अच्छा परिणाम देंगे, और यदि यह अपनी नीच राशि या शत्रु राशि में स्थित होंगे तो अच्छा प्रभाव नहीं दे पाएंगे। बुध ग्रह के लिए मिथुन व कन्या राशि अपनी राशियां हैं। कन्या उच्च राशि भी है। वृष व तुला राशियां इसके मित्र ग्रह शुक्र की राशियां हैं और मकर व कुंभ राशियां शनि ग्रह की राशियां हैं जो बुध ग्रह के लिए सम प्रभाव देने वाला है। मीन राशि बुध ग्रह के लिए नीच राशि है। इस प्रकार यदि यह योग मिथुन, कन्या, तुला या वृष राशि में बनता है तो बहुत अच्छा परिणाम देगा, और यदि मकर या कुंभ राशि में बनता है तो सामान्य परिणाम देगा। इसका कारण यह है कि मकर व कुंभ शनि ग्रह की राशियां हैं और शनि को सूर्य का पुत्र माना जाता है। शनि सूर्य को अपना शत्रु मानता है, इसलिए शनि की राशि में सूर्य अपना शुभ प्रभाव नहीं दे पाता। अन्य राशियों में भी इस योग का प्रभाव कम होगा। यद्यपि सूर्य तुला राशि में नीच होता है, परंतु बुध ग्रह के लिए यह मित्र राशि है।
यहाँ हम बुध ग्रह के प्रभाव पर अधिक निर्भर हैं, इसलिए ही हमने इसे अच्छा माना है। विषय को और अधिक विस्तार देने पर वीडियो अधिक लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने और समझने के लिए धन्यवाद। यदि आप अपनी किसी ज्योतिष संबंधी समस्या का समाधान जानना चाहते हैं तो आप दिल्ली या गुड़गांव में स्वयं आकर या फोन पर अपना जन्म विवरण देकर जानकारी ले सकते हैं। फीस व समय आदि की जानकारी के लिए कृपया स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर फोन कर लें। धन्यवाद।